Hello class, welcome to S.SINGH CHEMISTRY CLASSES। इस वीडियो में हम लोग electronic configuration टॉपिक को बात करने वाले हैं, जो कि आपका Atomic Structure चैप्टर का एक पार्ट है। और ये Atomic Structure चैप्टर में दो टॉपिक्स बहुत ही ज़्यादा प्रायोरिटी को कैरी करते हैं, जिसमें से पहला होता है electronic configuration और दूसरा होता है आपका क्वांटम नंबर। और इस वीडियो में हम लोग electronic configuration और क्वांटम नंबर को रिवीजन करने वाले हैं। जैसा कि हम लोगों ने पहले ही बात किया था क्लासेस में कि क्लास में जो भी चैप्टर हम लोग कंप्लीट करते हैं उस चैप्टर को हम लोग सबसे पहले आकर के यहाँ पे अपने यूट्यूब चैनल पे डिस्कस करते हैं, है ना। तो हम लोग अपने DID में आते हैं। DID मतलब क्या है? डेली आईआईटी डोज। रोज़ के रोज़ यहाँ पे आपके चैप्टर्स के रिवीजन होने हैं। तो चलिए, हम लोग का पहला चैप्टर है, जिसको पहला टॉपिक है जिसको हम लोग रिवीजन करते हैं, वो है electronic configuration. और आज के वीडियो में हम लोग दो टॉपिक का रिवीजन करने वाले हैं, तो पूरे के पूरे दो टॉपिक आपको रिवाइज करने हैं। पहला टॉपिक है आपका electronic configuration और दूसरा टॉपिक है आपका quantum number. Atomic structure chapter के ये दो टॉपिक्स बहुत ही ज़्यादा हाई प्रायोरिटी को क्या है, बहुत ही ज़्यादा हाई प्रायोरिटी के टॉपिक हो, टॉपिक्स होते हैं। आपने क्या करना है, पहले electronic configuration को सीखना है और फिर क्वांटम नंबर को सीखना है, ठीक है। तो electronic configuration करते हुए, जैसे कि आप लोगों ने क्लास टेंथ में सीखा है कि electronic configuration को हम लोग कहाँ करते हैं। सपोज जैसे कि electronic configuration ऑफ सोडियम हमको, हमको करना है, तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग क्लास टेंथ में हम लोग क्या करते हैं, ऑर्बिट वाइज कॉन्फ़िगरेशन को करते हैं। आप ध्यान में रखिए कहाँ कॉन्फ़िगरेशन करते हैं क्लास टेंथ में, ऑर्बिट वाइज कॉन्फ़िगरेशन को करते हैं, ठीक है। हम लोग हमेशा इलेक्ट्रॉन्स को ऑर्बिट्स में डाल देते हैं। तो अगर हम लोग सोडियम के कॉन्फ़िगरेशन को लिखने को जाएं तो हम लोग क्या लिखेंगे सोडियम के लिए कि 2 8 1, अगर 11 इलेक्ट्रॉन्स है तो हम लोग बोलते हैं कि के सेल, एल सेल और एम सेल में, मतलब फर्स्ट सेल, सेकेंड सेल और थर्ड सेल में 2 8 और 1 इलेक्ट्रॉन्स को हम डाल देंगे। तो हम बोलते हैं कि ये जो है आपका सोडियम का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। लेकिन ये कॉन्फ़िगरेशन आपका कहाँ हुआ, कहाँ हुआ बोलो, ऑर्बिट वाइज हुआ, राइट, ऑर्बिट वाइज हुआ। But there is nothing is called orbit. Orbit जैसा कुछ नहीं होता है। Orbit is just a imaginary line and nothing more. क्या? हाँ बिल्कुल, ऑर्बिट जैसा कुछ नहीं होता है, है ना। तो कुछ एक बातों को अभी आप सीखो, जैसे orbit. Orbit is made up of lot of suborbits. Orbit is made up of suborbits. Suborbits क्या होते हैं? तो सबऑर्बिट होता है आपका तीन तरह का सब, चार तरह का सबऑर्बिट होता है, लाइक एस पी डी और एफ। जी हाँ, S P D, S P D है ना, S P D power rangers, वहां से आप याद रखो। S P D F, space patrol delta force, right. तो आपको बस याद रखना है इस चीज़ को, इसलिए मैंने आपको बता दिया एस पी डी। यहाँ पे ऑर्बिटल सब ऑर्बिट्स होते हैं एस पी डी एफ। तो एस पी डी एफ चार सब ऑर्बिट्स होते हैं जो कि ऑर्बिट्स का फॉर्मेशन करते हैं, और सब ऑर्बिट्स जो होते हैं वो ऑर्बिटल्स से बने होते हैं, राइट, ऑर्बिटल्स से बने होते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे कि क्लास टेंथ में हम लोग बात करते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, ऑर्बिट में होते हैं, लेकिन नहीं, इलेक्ट्रॉन्स ऑर्बिट में नहीं, इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स में होते हैं।
सब ऑर्बिट जैसे एस पी डी एफ होता है और ऑर्बिटल्स को हम लोग स्क्वायर बॉक्सेस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। जैसे कि एक यहाँ, यहाँ, यहाँ पे याद करने का आपको एक मैं ट्रिक देता हूँ। आ, हर एक सब ऑर्बिट का अपना अपना एक ऑर्बिटल होता है। जैसे कि एस के लिए हम बात करते हैं तो एक ऑर्बिटल होता है, पी के लिए तीन ऑर्बिटल होता है, डी के लिए पांच ऑर्बिटल होता है और एफ के लिए आपका सात ऑर्बिटल होता है, ठीक है। तो ये देखो कितने कितने हैं भाई, one three five and seven, odd number में आ रहा है। हर एक सब ऑर्बिट के लिए ऑर्बिटल जो है वो क्या आ रहा है, ऑड नंबर में आ रहा है। और पावर रेंजर्स, मैंने बात क्या किया था, एसपीडी, एसपीडी मतलब पावर रेंजर्स, और पावर रेंजर्स की नंबर कितनी होती है, पांच, और वो भी कितने होते हैं, ऑड नंबर में। तो जैसे कि पावर रेंजर्स ऑड नंबर में होते हैं, वैसे ही आपके यहाँ पे सब ऑर्बिट्स क्या होने हैं, ऑड नंबर में होने हैं, जैसे S P D F one three five और सेवन। तो आपको याद रखने की यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, बस इस आप ट्रिक को याद रखो, ठीक है। और आपको दूसरी बात क्या याद रखनी है कि जैसे हम लोगों ने अभी बात किया कि ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन होते हैं, राइट, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं। अगर अभी तक हम लोग क्या पढ़ते थे, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन नहीं, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, ऑर्बिट के सबऑर्बिट्स जो होते हैं, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हर एक ऑर्बिटल को हम लोग एक एक बॉक्स से रिप्रेजेंट करते हैं और एक बॉक्स में मैक्स दो इलेक्ट्रॉन को हम रख सकते हैं, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन को हम क्लॉकवाइज रखते हैं और दूसरे इलेक्ट्रॉन को हम एंटी क्लॉकवाइज रखते हैं, राइट। एक इलेक्ट्रॉन को हम क्या रखते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और दूसरे इलेक्ट्रॉन को हम क्या रखते हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रखते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपने electronic configuration को। अभी हम लोगों ने बात किया कि सोडियम की electronic configuration अगर ऑर्बिट वाइज लिखी जाए तो हम लोग क्या लिख देंगे, टू एट वन। लेकिन हम लोगों ने उसके बाद फिर ये बात किया कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो ऑर्बिट में नहीं होते हैं, ऑर्बिट में नहीं होते हैं, तो ऑर्बिट में नहीं होते हैं इसलिए ये electronic configuration क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स में होते हैं, राइट। इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स में होते हैं। तो अभी आपने क्या करना है, क्या करना है आपने, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स की तरफ आपको चले जाना है, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स की तरफ आपको चले जाना है। मतलब इलेक्ट्रॉन्स को हमको कहाँ फिल्ड करना है, सबऑर्बिट के ऑर्बिटल्स में। तो चलिए पहले हम लोग कुछ नए चीज़ों को सीखते हैं, फिर आगे की बात करते हैं। जैसे अभी अभी हम लोगों ने यहाँ पे एक टॉपिक पे डिस्कस किया कि ऑर्बिट जो है ये कुछ एक सबऑर्बिट से बना है और सबऑर्बिट्स जो होते हैं ये कुछ एक ऑर्बिटल्स से बने होते हैं, ठीक है। अगर मेरे पास ऑर्बिट का नंबर वन है, अगर मेरे पास ऑर्बिट का नंबर क्या है, वन, तो हम लोग बोलते हैं सब ऑर्बिट भी मेरा कितना होगा, वन होगा। और जैसा कि अभी अभी हम लोगों ने बात किया था, सब ऑर्बिट्स क्या होते हैं, एस पी डी एफ।
तो अगर ऑर्बिट वन तो सब ऑर्बिट भी वन, और सब ऑर्बिट वन तो पहला सब ऑर्बिट हम लोग ले लेते हैं इस सब ऑर्बिट। तो ऑर्बिट वन तो सब ऑर्बिट वन, और सब ऑर्बिट अगर पहला है तो हमेशा कौन सा सब ऑर्बिट होगा, एस सब ऑर्बिट होगा। और एस सब ऑर्बिट के लिए हम लोगों ने अभी अभी बात की, ऑर्बिटल कौन सा होगा, एक बॉक्स का ऑर्बिटल होगा, ठीक है। उसका जो ऑर्बिटल रिप्रेजेंट हम लोग करते हैं वो वन स्क्वायर बॉक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। सिमिलरली अगर ऑर्बिट क्या है, दो है, ऑर्बिट क्या है, दो है, तो सब ऑर्बिट्स कितने हो जाने हैं, दो। कौन कौन से सब ऑर्बिट्स हो जाने हैं, तो एस और पी, दो सब ऑर्बिट्स हो जाने हैं। कौन कौन से सब ऑर्बिट, एस सब ऑर्बिट और पी सब ऑर्बिट, है ना, दो सब ऑर्बिट्स हो जाने हैं। अब एस सब ऑर्बिट के लिए जो ऑर्बिटल होता है वो क्या होता है, एक स्क्वायर बॉक्स होता है, और पी सब ऑर्बिट के लिए जो ऑर्बिटल्स होता है वो क्या होता है, तीन स्क्वायर बॉक्स होता है, राइट। सिमिलरली अगर हम ऑर्बिट का नंबर क्या कर दें, थ्री कर दें, तो सब ऑर्बिट्स कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएंगे। कौन कौन से सब ऑर्बिट्स हो जाएंगे, तो यस एस पी और, और क्या होगा, डी होगा, बिल्कुल एस पी और डी। तो एस के लिए हम क्या बोलते हैं, एस के लिए हम बोलते हैं कि एक स्क्वायर बॉक्स, पी के लिए जो ऑर्बिटल होता है वो तीन बॉक्स को रिप्रेजेंट करता है, और डी के लिए जो ऑर्बिटल होता है वो कितने बॉक्स से रिप्रेजेंट होता है, पांच बॉक्स से रिप्रेजेंट होता है, ठीक है। पांच एक्सिस पे पांच बॉक्स लगते हैं, तो एस पी डी, ओके। अगर हम ऑर्बिट के नंबर को फोर कर दें, बस आप इन चीज़ों को देखते चलो, ठीक है, थोड़ा पेशेंस रखो और इन चीज़ों को देखते चलो। After the end of this video electronic configuration in few seconds, few seconds मतलब विद इन टेन सेकेंड्स, राइट। तो उसके लिए पेशेंस रखो। सब ऑर्बिट क्या है, फोर। अगर ऑर्बिट होगा चार तो सब ऑर्बिट कितना होगा, चार। कौन कौन सा सब ऑर्बिट होगा, एस पी डी और एफ, चार सब ऑर्बिट्स होंगे। तो एस के लिए हम क्या बोलते हैं, एक स्क्वायर बॉक्स, पी के लिए कितना स्क्वायर बॉक्स, तीन स्क्वायर बॉक्स, डी के लिए कितना स्क्वायर बॉक्स, पांच स्क्वायर बॉक्स, पांच ऑर्बिटल है ना, और एफ के लिए कितना, कितना, सात। बिल्कुल सही, वाह तुमको तो समझ में आने लगा। तो सात, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, गुड। अगर हम ऑर्बिट के नंबर को फाइव करते हैं, अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान देने की बात है, ऑर्बिट के नंबर को हम क्या कर देते हैं, फाइव। तो ऑर्बिट के नंबर अगर फाइव होगी तो सब ऑर्बिट्स कितने हो जाएंगे, तो सब ऑर्बिट्स तो मैक्सिमम हम लोगों ने बात किया कि चार ही होते हैं, एस पी डी और एफ। तो ऑर्बिट का नंबर अगर फाइव भी होता है तो भी सब ऑर्बिट कितना होगा, चार ही होगा, क्योंकि चार से ज़्यादा हो नहीं सकता, तो चार हो गया। अब चार हो गया तो कौन कौन सा, तो एस पी डी और एफ। अगर ऑर्बिट का नंबर कितना है फाइव तो सब ऑर्बिट कितना रहेगा, चार ही रहेगा, क्योंकि चार से ज़्यादा सब ऑर्बिट हो ही नहीं सकता है भाई, एस पी डी एफ बस इतना ही है अभी तक के लिए। अब इन फ्यूचर अभी कभी जी और एच आई जे के आएगा तो आएगा, लेकिन अभी तो नहीं है, अब अभी जो है उसको उतना ही पढ़ेंगे हम। तो इसकी ऑर्बिटल की पिक्चर, पिक्चर हम क्या बोल सकते हैं कि इसकी ऑर्बिटल कैसी होगी, तो इसकी ऑर्बिटल हो जाएगी, हम लोग बोल सकते हैं same as, same as fourth, fourth के जैसा। फोर्थ में जैसा हमको क्या दिखा, एक एस दिखा, एक पी दिखा, डी दिखा और एफ दिखा। तो वैसे ही हमको क्या दिखेगा, यहाँ पे भी क्या दिखता है, एस पी डी और एफ। तो हम लिख देते हैं सेम एज फोर्थ। बार बार पिक्चर ड्रॉ करने से, बार बार ये ऑर्बिटल ड्रॉ करने से बेहतर है सेम एज फोर्थ हम लिख देते हैं और आप वहाँ से समझ लो इस चीज़ को, ठीक है। अगर हम रखते हैं ऑर्बिट के नंबर को सिक्स, ऑर्बिट के नंबर को सिक्स, तो क्या होगा सब ऑर्बिट? अब यहाँ पे ध्यान देने की बात है, यहाँ पे एक ऑर्डर फॉलो होता है one two three four four three two one. क्या फिर से बोलो मेरे साथ बोलो, one two three four four three two one, पहले वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर, और देखो फिर आया फाइव में क्या फोर आया, तो फोर अब एक एक करके कम होने लगेगा, तो फोर थ्री, थ्री मतलब एस पी और डी, तो एस पी डी कहाँ गया, एस पी और डी, तो किसके जैसा, थर्ड के जैसा, तो हम लोग क्या लिख देंगे कि same as, same as third, मतलब कि अगर ऑर्बिट का नंबर सिक्स है तो उसके लिए जो सब ऑर्बिट्स होने हैं वो सब ऑर्बिट्स कितने होंगे, तीन ही सब ऑर्बिट्स होंगे, है ना। अब ध्यान रखना one two three four, four three two one, sub orbits पहले एक एक करके इंक्रीज करता है और फिर सब ऑर्बिट्स खुद को रिपीट करता है, वन टू थ्री फोर और फिर फोर थ्री टू वन। दो तीन बार बोलो इस बात को, one two three four four three two one, one two three four four three two one, one two three four four three two one. Okay, चलो अब हम लोग बात करते हैं ऑर्बिट का नंबर अगर सेवन होगा तो अगर ऑर्बिट का नंबर सेवन होगा तो ऑर्बिटल सब ऑर्बिट कितना हो जाएगा, टू, बिल्कुल, कौन कौन सा, एस और पी, किसके जैसा, तो हम लोग बोल सकते हैं सेम एज सेकेंड, राइट। और अगर ये एट होगा, एट होगा तो कितना हो जाएगा, वन, वन मतलब एस, एस मतलब same as, same as first, बिल्कुल पहले ऑर्बिट के जैसा। देखो पहले ऑर्बिट में क्या है, पहले ऑर्बिट में सिर्फ एस सब ऑर्बिट था, एट्थ ऑर्बिट में भी क्या है, सिर्फ एस सब ऑर्बिट है। तो ये आप पहले इस पिक्चर को आप समझ लो कि ऑर्बिट्स जो होते हैं, ऑर्बिट्स जो होते हैं ये बने होते हैं कुछ एक सब ऑर्बिट से। सब ऑर्बिट्स चार तरह के हो सकते हैं, एस पी डी और एफ हो सकते हैं। और सब ऑर्बिट्स जो होते हैं वो भी कुछ ऑर्बिटल्स से बने होते हैं, और ऑर्बिटल्स को हमेशा हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर बॉक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखो ये पढ़ाते पढ़ाते मेरे दिमाग में क्वेश्चन आ गया है ना, तुमको तो पता ही हमेशा मेरे दिमाग में कुछ ना कुछ चलते रहता है, तो एक क्वेश्चन चला गया। पता है क्वेश्चन क्या चला? क्वेश्चन ये चला कि क्लास टेंथ में हमको बताया गया था कि फर्स्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन होता है। फर्स्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? दो इलेक्ट्रॉन होता है। और सेकंड ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन होता है भैया। फर्स्ट ऑर्बिट में सर बोले थे दो इलेक्ट्रॉन होता है और सेकंड ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन होता है। और तब तो हम बच्चे थे, हमको समझ में नहीं आता था, सर जो बोलते थे हम मान लेते थे, लेकिन अब हम बड़े हो गए हैं और इवन अब तो बड़े होकर के साइंस ले लिए हैं, तो अब थोड़ा ज़्यादा सोचने की क्षमता बढ़ गई है। तो अब एक क्वेश्चन बनता है कि क्यों पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन, ऐसा क्यों? हम सर के बोलने की बात को क्यों माने? नहीं मानेंगे, हमको बताओ, हमको ये बताओ कि पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन क्यों? तो चलो फिर बताते हैं। अब हम तुम्हारे टेंथ वाले सर थोड़ी हैं, है ना, हम तो कुछ और हैं, छोड़ो हम क्या हैं, बस ध्यान दो पहले ऑर्बिट में दो और दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन क्यों है, है ना। पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन है क्योंकि पहले ऑर्बिट के पास सिर्फ एक ऑर्बिटल होता है। देखो पहले ऑर्बिट के पास कौन सा सब ऑर्बिट है? एस सब ऑर्बिट। और एस सब ऑर्बिट में कितने बॉक्स होते हैं? सिर्फ एक ऑर्बिटल होता है। और अभी जस्ट हम लोग थोड़ी देर पहले बात किए थे कि एक बॉक्स में कितने इलेक्ट्रॉन्स को रखा जा सकता है? दो इलेक्ट्रॉन्स को रखा जा सकता है, एक क्लॉकवाइज और दूसरा एंटी क्लॉकवाइज। तो अब ये बताओ कि जब पहले ऑर्बिट में मेरे पास सिर्फ एस सब ऑर्बिट है, मतलब कि एक ही स्क्वायर बॉक्स है जिसमें हम इलेक्ट्रॉन को डाल सकते हैं, तो हम कितना इलेक्ट्रॉन को इसमें डाल सकते हैं? फर्स्ट ऑर्बिट के पास कितनी कैपेसिटी है इलेक्ट्रॉन को होल्ड करने की? तो भाई साहब फर्स्ट ऑर्बिट को सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन होल्ड करने की कैपेसिटी दिख रही है, क्योंकि इसके पास सिर्फ एक ही ऑर्बिटल है। लेकिन अगर हम दूसरे ऑर्बिट की तरफ आ जाते हैं, दूसरे ऑर्बिट की तरफ आ जाते हैं तो हम क्या देखते हैं, यहाँ पे दो दो सब ऑर्बिट्स हैं, एस सब ऑर्बिट भी है और पी सब ऑर्बिट भी है। और एस सब ऑर्बिट को कितने इलेक्ट्रॉन होल्ड करने का टेंडेंसी है? दो। और पी सब ऑर्बिट में कितने ऑर्बिटल्स हैं भाई? तीन ऑर्बिटल्स हैं। और हर बॉक्स में हम कितने इलेक्ट्रॉन डाल सकते हैं? दो इलेक्ट्रॉन करके डाल सकते हैं। तो टोटल हम कितना इलेक्ट्रॉन्स पी में डाल सकते हैं? तो पी में हम टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स डाल सकते हैं। और एस में हम कितने इलेक्ट्रॉन्स डाल सकते हैं? तो दो इलेक्ट्रॉन्स डाल सकते हैं। तो पूरे सेकेंड ऑर्बिट में हम कितने इलेक्ट्रॉन्स डाल सकते हैं? तो नंबर ऑफ एट इलेक्ट्रॉन्स डाल सकते हैं, है ना। यहाँ पे हम दो डाल सकते हैं, यहाँ पे हम छह डाल सकते हैं। तो नंबर ऑफ एट इलेक्ट्रॉन्स। देखो तो इस क्वेश्चन का आंसर मिला क्या? क्वेश्चन का आंसर मिला क्या कि why there is only two electrons in the first electron first orbit and there are eight electrons in the second orbit. And similarly we can say how many electrons are in third orbit. और देखो ये जो बात आपको हम बोल रहे हैं ना, ये क्वेश्चंस हैं, ये आई आई टीज के क्वेश्चंस हैं बॉस। आई आई टीज में पूछा है कि if the value of n is four then how many electrons will comes in this orbit. तो if the value of n is three, n मतलब क्या होता है? ऑर्बिट, नंबर ऑफ ऑर्बिट को एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो if the value of n is three then how many electrons are accommodated in this orbit. तो भैया दो इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट हो सकता है आपका कहाँ पे? एस में दो इलेक्ट्रॉन। छः इलेक्ट्रॉन कहाँ एकोमोडेट हो सकता है आपका? पी में। और डी में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकता है? तो डी में पांच बॉक्स है तो आपके पास दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। देखो यहाँ पे दो, यहाँ पे देखो छः इलेक्ट्रॉन्स, और यहाँ पे आप देखो कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, दस इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स आपके आ गए? तो दस यहाँ, छः यहाँ, सोलह और दो यहाँ अट्ठारह। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आ जाते हैं? अट्ठारह। तो थर्ड ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन आया? एटीन इलेक्ट्रॉन आया। बिल्कुल एकदम सही जा रहे हो बॉस। और फोर्थ ऑर्बिट की अगर हम लोग बात करते हैं कि फोर्थ ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आते हैं, तो फोर्थ ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आएंगे अब तुम कैलकुलेट करके हमको बताओ। चलो टिक टिक शुरू करते हैं। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री, तुम्हारा time up. There are thirty two electrons, है ना। कैसे थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स? तो देखो दो यहाँ, छः यहाँ, दस यहाँ, अट्ठारह हो गया और चौदह यहाँ, बत्तीस हो गया, है ना। तो there are thirty two electrons, time is tickling boss, है ना। तुम्हारे पास सब कुछ है, बस टाइम नहीं है।
राइट। तुम्हारे पास मरने के लिए भी टाइम नहीं है जब तक तुम रैंक नहीं करते हो। रैंक करके मर जाओ, कोई दुख नहीं है, मर जाओ बॉस, लेकिन रैंक करके मर जाओ। At least achieve that unique number जिसके लिए तुमने साइंस लिया है, ओके। उसके बाद कुछ भी। तो चलो हम लोग अगर बात करते हैं कि फिफ्थ ऑर्बिट में एक टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो सकते हैं, तो फिफ्थ ऑर्बिट में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 32 हो सकते हैं, right, same as fourth. Sixth में कितना हो सकता है, 18 हो सकता है, same as, same as third. Seventh में कितना हो सकता है, तो 8 इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, सेम एज सेकेंड। और 8 में कितना हो सकता है, तो 2 इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, सेम एज फर्स्ट। तो देखो 2 8 18 32 32 18 8 2, this is called magic number, this is called magic number. इसके बारे में हम लोग बात करेंगे पीरियोडिक टेबल चैप्टर में जब हम लोग होंगे, ठीक है। तो अभी के लिए आप बस ये बात याद रखो कि कौन से ऑर्बिट्स किस सब ऑर्बिट से बने होते हैं, किस सब ऑर्बिट में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, और कौन सा ऑर्बिट कितने इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड कर सकता है, और किस सब ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कंफ्यूज हो गए? फिर से सुनो एक बार जाकर के, रिप्ले करो और फिर सुनो, ठीक है। चलो गुड। आपको क्या ध्यान में रखना है, एस में कितने इलेक्ट्रॉन्स, 2, पी में कितने इलेक्ट्रॉन्स, 6, डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स, 10, और एफ में कितने इलेक्ट्रॉन्स, 14, ठीक है। बस आपने ये याद रखना है, बस आपने ये याद रखना है। अगर इतनी याद हो गई तो बस electronic configuration बन जाएगी भैया। आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत ना है, सब कुछ पढ़ के रैंक ना होवे है, सिर्फ उतना ही पढ़न हो, होता है जितना में रैंक हो जाए, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ें। अब देखते हैं भाई सोडियम की electronic configuration सब ऑर्बिट और ऑर्बिट, ऑर्बिटल लेवल पे। तो चलो आ जाओ फिर अपने क्लास टेंथ वाले टॉपिक पे। टेंथ में क्या पढ़े थे अपने मास्टर साहब, क्या पढ़ाए थे? पढ़ाए थे कि सोडियम की electronic configuration क्या होवे है, 2 8 1 होवे है, के सेल, एल सेल और एम सेल में। ये कहाँ पे होवे है भैया? ऑर्बिट में होवे है, है ना। और अभी अभी हम लोग क्या देखें कि ऑर्बिट जो होते हैं ये बने होते हैं किस चीज से? सब ऑर्बिट एंड ऑर्बिटल से, सब ऑर्बिट एंड ऑर्बिटल से। तो अब हम सब ऑर्बिट और ऑर्बिटल लेवल में सोडियम की कॉन्फ़िगरेशन को कैसे लिखते हैं, है ना। तो सोडियम जो है उसका फर्स्ट ऑर्बिट है उसमें एस है, सेकंड ऑर्बिट है उसमें टू एस और टू पी है, और थर्ड ऑर्बिट जिसमें उसका थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी है। ऐसा कुछ है, सब कुछ ऐसा कुछ है, बिल्कुल है। हमको कैसे पता ऐसा है कि नहीं है? तो आ जाओ देख लेते हैं। पहले ऑर्बिट में देखो, पहले ऑर्बिट में एस है, दूसरे ऑर्बिट में एस और पी है, तीसरे ऑर्बिट में एस पी और डी है, ठीक है। तो चलो हम लोग लिख दिए भाई कि पहले ऑर्बिट में क्या है, पहले ऑर्बिट में टू एस है, दूसरे ऑर्बिट में क्या है टू, अ, पहले ऑर्बिट में वन एस है, दूसरे ऑर्बिट में क्या है टू एस टू पी है, तीसरे ऑर्बिट में क्या है थ्री एस थ्री पी और थ्री डी है। यहाँ पे थ्री एस और थ्री पी और थ्री डी की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी हम लोग लिख देते हैं, ठीक है, बाद में मिटा देंगे। तो क्या है भाई, पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, पहले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन? दो इलेक्ट्रॉन। और वो दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ? सब ऑर्बिट में। किस सब ऑर्बिट में? एस सब ऑर्बिट में। तो वन एस टू, पहला ऑर्बिट जो होता है ये एस सब ऑर्बिट से बना होता है। तो पहला ऑर्बिट जब एस सब ऑर्बिट से बना हुआ है तो इसकी इलेक्ट्रॉन कहाँ होगी? सब ऑर्बिट में होगी। और एस सब ऑर्बिट का ऑर्बिटल कैसा होता है? एक स्क्वायर बॉक्स जिसमें दो इलेक्ट्रॉन है। तो हम कैसा लिख देंगे? पहले ऑर्बिट का जो एस सब ऑर्बिट है इसमें दो इलेक्ट्रॉन है। कैसे लिखते हैं? वन एस टू, ठीक है। ऐसे ही हम बात करते हैं कि दूसरा ऑर्बिट जो है ये टू एस और टू पी से मिलकर बना हुआ है, और एस में दो इलेक्ट्रॉन और पी में छह इलेक्ट्रॉन हो सकता है। एस में क्या होता है? दो इलेक्ट्रॉन, और पी में क्या हो सकता है? छह इलेक्ट्रॉन हो सकता है, राइट। तो देखो हम लोग बोलते हैं अपने ऑर्बिटल लेवल में कि एल में एट इलेक्ट्रॉन्स है। अब ये एट इलेक्ट्रॉन्स कहाँ कहाँ हैं? तो एल ऑर्बिट मतलब सेकंड ऑर्बिट जो है ये बना हुआ है दो चीज़ों से, एस से और पी से। अब एस में दो इलेक्ट्रॉन और पी में छह इलेक्ट्रॉन, तो देखो एट इलेक्ट्रॉन को हम लोग स्प्लिट कर दिए कैसे? एस टू और पी सिक्स में। तो हम क्या बोल देंगे? टू एस टू और टू पी सिक्स, राइट। तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने थे? इलेवन। कितने इलेक्ट्रॉन्स हमने फिल्ड कर दिया? तो पहले ऑर्बिट में दो, दूसरे ऑर्बिट में ये देखो आठ इलेक्ट्रॉन हो गया, दस इलेक्ट्रॉन टोटल हो गया। अब मेरे पास कितना इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है? वन। तो वो इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? तो थ्री के एस में जाएगा। तो थ्री एस क्या हो गया? वन। अब देखो यहाँ पे थ्री पी और थ्री डी में कुछ आया नहीं, तो थ्री पी और थ्री डी को फिर लिखने की कोई ज़रूरत है भी नहीं, उसको आप हटा दो, ठीक है। तो क्या बन गया अपना, क्या बन गया भाई? One S two, two S two, two P six, three S one. अब आपको समझ में नहीं आया होगा, हमको पता है आपको समझ में नहीं आया होगा, मैं भी शायद आपको पाँच या दस परसेंट ही समझ में आया होगा। अरे बहुत लक्की हो भाई, पाँच दस परसेंट समझ में आ गया। बहुत लोगों को तो ऐसे ही बाउंस कर जाता है, है ना। बहुत लोग तो बस electronic configuration देख करके साइंस से कॉमर्स में भाग जाते हैं, है ना। कम से कम तुम साइंस में तो हो, तो थोड़ा सा बोले ना धैर्य रखो, है ना, एक तो धैर्य धारून दादा। हाइड्रोजन वन, राइट, हाइड्रोजन वन कैसे electronic configuration लिखें? तो हाइड्रोजन का जो पहला ऑर्बिट है ये एस सब ऑर्बिट से बना हुआ है और एस सब ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन है, तो हम क्या लिख देंगे? वन एस वन, क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है तो उसको हम किस सब ऑर्बिट में डाल दिए? एस सब ऑर्बिट में डाल दिए। तो ये क्या बन गया? वन एस वन। ऐसे ही अगर मेरे पास हीलियम है, हीलियम के पास कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है? टू इलेक्ट्रॉन्स है। तो हम पहले ऑर्बिट के एस सब ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन आ गया, तो हीलियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया? वन एस टू हो गया, ठीक है। अगर मेरे पास लिथियम है थ्री, ठीक है, लिथियम है थ्री, तो तीन इलेक्ट्रॉन है। अब तीन इलेक्ट्रॉन है तो पहले ऑर्बिट के इस सब ऑर्बिट में हम दो इलेक्ट्रॉन डाल दिए। अब पहले ऑर्बिट में तो हम बस दो ही इलेक्ट्रॉन डाल सकते थे, क्योंकि अभी अभी देखो यहाँ इस कॉर्नर में हम लोग अभी अभी तो बात किए थे कि पहले ऑर्बिट में सिर्फ एस ही सब ऑर्बिट होता है जिसमें कितना इलेक्ट्रॉन हम मैक्सिमम ले सकते हैं, दो इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं। तो पहले ऑर्बिट का क्या हो सकता है, सिर्फ वन एस टू ही हो सकता है।
तो दो इलेक्ट्रॉन हम डाल दिए, अब मेरा बचा कितना इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन। लिथियम में अगर हम वन एस टू कर दिए तो मेरा एक इलेक्ट्रॉन और बच गया। अब एक इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, तो अगले ऑर्बिट में जाएगा। अब अगले ऑर्बिट में क्या है, तो टू एस है और टू पी है, तो हम कहाँ इलेक्ट्रॉन डाल देंगे, टू एस में डाल देंगे। कितना इलेक्ट्रॉन डाल देंगे, एक इलेक्ट्रॉन डाल देंगे। तो क्या हो जाएगा, one s two, two s two. और फिर टू पी में कोई इलेक्ट्रॉन गया क्या, नहीं गया, तो टू पी को मत लिखो, है ना, टू पी को नहीं लिखना है। तो क्या हो जाएगा, one s two, two s one. अब अगर हमको बेरिलियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, बेरिलियम है फोर, तो हम क्या लिख देंगे, हम लिख देंगे वन एस टू, और टू एस में कितना इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, टू, है ना, टू एस में कितना इलेक्ट्रॉन आएगा, टू। आपको हमेशा याद रखना है, एस में दो, पी में छः, डी में दस, एफ में चौदह, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे बोरॉन का कॉन्फ़िगरेशन लिखने की बात करते हैं, किसका कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, बोरॉन। बोरॉन कितना होता है, पाँच। पाँच मतलब one s two, two s two. अब टू एस तो फिल्ड हो गया, अब टू एस के बाद कहाँ, तो टू एस में फिर टू में पी भी होता है, तो one s two, two s two और टू पी वन। तो देखो पांच इलेक्ट्रॉन हो गया। अगर हम बात करते हैं कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन लिखना है तो क्या हो जाएगा, one s two, two s two, two p में कितना इलेक्ट्रॉन अब, टू। अब देखो पी में तो हम छः इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते थे ना, पी में कितना बॉक्स था, पी में तो ऐसे तीन बॉक्स था, तीन बॉक्स मतलब कि हम छः इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं, राइट। पी में हम कितना इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं, छः इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं। तो अब हम टू पी में तब तक इलेक्ट्रॉन को डालते जाएंगे जब तक पी भर ना जाए, जब तक पी क्या हो जाए, छः इलेक्ट्रॉन ना ले ले। तो नाइट्रोजन कितना है, सात। कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, one s two, two s two, two p three, ठीक है। ऑक्सीजन कितना है, आठ। कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, one s two, two s two और टू पी में कितना इलेक्ट्रॉन, कितना, बिल्कुल चार इलेक्ट्रॉन, राइट। अगर हम आपसे पूछें कि एक बात बताओ, फ्लोरीन का electronic configuration क्या होगा, तो आप देखोगे नौ इलेक्ट्रॉन है। अब नौ इलेक्ट्रॉन में कैसे जाएगा, तो पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे ऑर्बिट में का टू एस में दो इलेक्ट्रॉन और टू पी में पांच इलेक्ट्रॉन। तो देखो हो गया नौ इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल। अगर बोल दे कि नियॉन टेन कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, तो आप क्या बोल दोगे, one s two, two s two और टू पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। अब देखो यहाँ पर टू पी फुलफिल्ड हो गया, और अभी हम लोग बात किए थे कि सेकंड ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, आठ। तो देखो यहाँ पे सेकंड ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो भी गया, पहले ऑर्बिट में दो, दूसरे ऑर्बिट में आठ। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? एकदम बिल्कुल ऐसे ही समझते चलो, है ना। अरे together we will make a difference रे बाबा, तू टेंशन ना ले, है ना। तू पहुंचेगा, तू आई आई टीज़ में पहुंचेगा, हम पहुंचाएगा, है ना। अगर हम अपने को कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, सपोज फिर से सोडियम का, ठीक है, फिर से सोडियम का, अब हम नहीं लिखेंगे, अब तुम बताओ सोडियम का कॉन्फ़िगरेशन तुम बताओ। कहाँ बताओगे? कमेंट बॉक्स में बताओगे, और कहाँ बताओगे, है ना। क्या लिखना है भाई? सोडियम का कॉन्फ़िगरेशन इन कमेंट बॉक्स। और तुम्हारे पास टाइम है, टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री और टाइम अप। ठीक है, चलो फिर कमेंट बॉक्स में ही हम आपको कॉन्फ़िगरेशन इसका सही करके दिखा देते हैं। तो हम यहाँ पे नहीं लिखते हैं, तो हम सीधा आ जाते हैं मैग्नीशियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए। तो मैग्नीशियम क्या है? ट्वेल्व। मैग्नीशियम क्या है? ट्वेल्व। तो ट्वेल्व का कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे? One S two, two S two, two P six, दस इलेक्ट्रॉन फील्ड हो गया और बचा कितना? दो इलेक्ट्रॉन। तो टू एस के बाद कहाँ जाएंगे हम? थर्ड ऑर्बिट में आ जाएंगे। तो थर्ड, थर्ड ऑर्बिट में क्या हो जाएगा? थ्री एस टू। तो one s two, two s two, two p six, three s two. Total number of electrons कितना हो गया? ट्वेल्व हो गया। अब तुम बोल रहे हो कि अब देखो, एक तुम लोग क्वेश्चन नहीं पूछते हो यार, ये बड़ी गड़बड़ बात है। बस हम ही बोले जा रहे हैं, हम ही पढ़ाए जा रहे हैं। ए, ये सब क्या कथा वथा सुनने आए हो क्या? सत्यनारायण भगवान का कथा सुनने प्रसादी लिए घर गए, वाह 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 वाह, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये वाह वाह नहीं होने वाला भाई। क्वेश्चन पूछो कमेंट बॉक्स में, बहुत क्वेश्चन पूछो। अब तुम यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या पूछ सकते थे, है ना। यहाँ देखो, अब हम अलग इंक से लिखना शुरू कर देते हैं तुम्हारे क्वेश्चंस को। क्वेश्चन तुम पूछ सकते थे कि why electron first filled in two P two S then two P. Electron पहले टू एस में फील्ड हुआ तब टू पी में फील्ड हुआ, ऐसा क्यों? देखो तो सेकंड ऑर्बिट है, सेकंड ऑर्बिट टू एस और टू पी से बना हुआ है। हम लोग, हम बार बार बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन पहले टू एस में गया फिर इलेक्ट्रॉन टू पी में जा रहा है। तुम एक बार तो मेरे से पूछो कि भैया ऐसा क्यों हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन पहले टू एस में जा रहा है और बाद में इलेक्ट्रॉन टू पी में जा रहा है। जा तो सेकेंड ऑर्बिट में ही रहा था, तो पहले टू पी में डाल देते फिर टू एस में डालते। खाना तो तुमको चावल और पूरी ही था, तो पहले पूरी खाते या पहले चावल खाते? तो पहले तो तुम पूरी खा ले रहे हो फिर चावल खा ले रहे हो। कभी ये सोचे हो कि पहले चावल खा के फिर पूरी खाते हैं? मत खाना, पेट खराब हो जाएगा, है ना। तो आखिर के हमको कैसे पता चलेगा कि इलेक्ट्रॉन पहले टू एस में जाएगा या इलेक्ट्रॉन पहले टू पी में जाएगा? इलेक्ट्रॉन पहले टू एस में जाएगा, इलेक्ट्रॉन पहले टू पी में जाएगा, ये हमको कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए एक रूल है, पता है, एक रूल है। क्या रूल है? एक ऑफबाउ प्रिंसिपल है, ऑफबाउ प्रिंसिपल है, ठीक है। ऑफबाउ प्रिंसिपल में क्या बोला गया? ऑफबाउ प्रिंसिपल में एक स्टेटमेंट दिया गया। स्टेटमेंट में बोला गया कि electrons first filled in, filled in that suborbit. Electron सबसे पहले उस सब ऑर्बिट में फील्ड होते हैं, electron first filled in that suborbit इका, electron first filled in that suborbit which having, which having low energy level, which having low energy level. जी हाँ सर जी, दो बार मेरे साथ बोलना है, दो बार मेरे साथ बोलना है। Electrons first filled in that suborbit which having low energy level.
ठीक है, फिर से एक बार, electrons first filled in that suborbit which having low energy level. जहां पे एनर्जी लेवल कम होगा इलेक्ट्रॉन पहले उसमें जाएगा। क्लियर है मेरी बात? जहां पे एनर्जी लेवल कम होगा इलेक्ट्रॉन पहले उसमें जाएगा, जिसका हाई एनर्जी लेवल वहां पे इलेक्ट्रॉन बाद में जाएगा। अब हमको कैसे पता कि किसका एनर्जी लेवल कम है और किसका एनर्जी लेवल ज़्यादा है? हम इतने पढ़े लिखे थोड़ी हैं, अभी तो हम शुरू ही किए हैं, तो कोई चांप नहीं, हम है ना, हम बताते हैं, है ना। अभी अभी तो हम लोग डिस्कस कर लिए थे, क्या बात कर रहे हो, अभी तुमको सब कुछ हम बता दिए थे, बस तुम मंदबुद्धि हो इसलिए तुमको समझ में नहीं आया, तुम्हारा बुद्धि काम नहीं कर रहा है। चलो इधर एनर्जी लेवल डायग्राम तुमको पढ़ाते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे एक चीज़ होता है, क्या होता है, एनर्जी लेवल डायग्राम, ठीक है। एनर्जी लेवल डायग्राम में क्या बताया जाता है, पहला ऑर्बिट, पहले, अ, ऑर्बिट में क्या होता है, वन एस होता है। अभी अभी हम बोले थे ना कि अभी अभी हम तुमको बताए थे और तुम समझ नहीं पाए थे। देखो यहाँ पे फिर से, पहले ऑर्बिट में क्या होता है, वन एस होता है। दूसरे ऑर्बिट में क्या होता है, टू एस होता है और टू पी होता है। तीसरे ऑर्बिट में क्या होता है, थ्री एस होता है और थ्री पी होता है और थ्री डी होता है। चौथे ऑर्बिट में क्या होता है, फोर एस होता है, फोर पी होता है, फोर डी होता है और फोर एफ होता है। फिफ्थ ऑर्बिट में क्या होता है, फिफ्थ ऑर्बिट में फाइव एस होता है, फाइव पी होता है, फाइव डी होता है और फाइव एफ होता है। और सिक्स में क्या होता है, तो हम लोग बात किए थे ना, one two three four four three two one, one two three four four three two one. तो देखो यहाँ पे वन टू थ्री फोर हो गया, अब फिर से फोर आ गया, अब एक एक करके कम होगा। सिक्स से क्या होता है, एक एक करके कम होने लगेगा, तो क्या हो जाएगा, six S six P six D. फिर सेवन में एक और कम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, सेवन एस और सेवन पी। और एट में क्या हो जाएगा, सिर्फ एट एस, है ना। अब ये जो ऑफबॉस प्रिंसिपल था ना, ये बड़ा अजीब सा आदमी था। ये क्या आर्चरी का बहुत मतलब, ये तो एकदम वो जय श्री राम जय श्री राम वाला आदमी था, ये जहाँ तहाँ से बस आर्चरीज खेलते रहता था, या अर्जुना टाइप का था, है ना। देखो अब यहाँ से बैठ करके आर्चरी मारना शुरू किया, बोला कि जिसको सबसे पहले मेरा तीर लग गया उसकी एनर्जी लेवल कम, बस यही है प्रिंसिपल भैया। जिसको एरो पहले टच किया, जिसको मतलब किसको, सब ऑर्बिट को, तुमको थोड़ी एरो टच करेगा रे गधा। एरो किसको टच किया, सब ऑर्बिट को। तो जिस सब ऑर्बिट को पहले, जिस सब ऑर्बिट को पहले एरो टच किया उसका एनर्जी लेवल लो, जिस सब ऑर्बिट को पहले एरो टच किया उसका एनर्जी लेवल लो, मतलब कि एरो जिसको टच करेगा पहले उसका एनर्जी लेवल लो है, एरो पहले जिसको टच करेगा उसका एनर्जी लेवल लो है। कोरोना जिसको पहले टच करेगा उसका इम्यूनिटी लेवल लो है, एरो जिसको टच करेगा उसका एनर्जी लेवल लो है। क्लियर मेरी बात? Very good. तो क्या हो गया, क्या हो गया, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा। देखो बस यहाँ से आपको आर्चरीज खेलते रहना है, ठीक है। तो अब आप ध्यान दो, मेरा क्वेश्चन क्या था, वाई वाई First in two S then two P, यही क्वेश्चन था ना मेरा। देखो एरो पहले किसको टच किया, टू एस को, और फिर एरो आकर के टू पी को टच किया है, ठीक है। तो इ-, हम लोग पहले ए-, इलेक्ट्रॉन को टू एस में फील्ड कर दे रहे थे और फिर टू पी में फील्ड करने आ रहे थे। और ऐसा क्यों कर रहे थे? क्योंकि टू एस का एनर्जी लेवल लो था, तो इलेक्ट्रॉन पहले टू एस में आएगा और फिर इलेक्ट्रॉन टू पी में जाएगा। और ये हम कहाँ पढ़ें? ये हम ऑफबाउल प्रिंसिपल में पढ़ें। और अगर हम इस चीज़ को नहीं फॉलो करते हैं तो हम ऑफबाउल प्रिंसिपल को वायलेट कर रहे हैं और यहाँ पे हम सरासर गलती करते जा रहे हैं। और यहाँ पे सीधा हमको मिलेगा माइनस वन और तुम हो जाओगे एग्जाम से बाहर। तो ऐसी गलती नहीं करना है, ठीक है। ऐसी कोई गलती नहीं करना है जो हम लोगों को एग्जाम से बाहर का रास्ता दिखा दे, क्योंकि हम तो अंदर वाले हैं भाई, ठीक है। हमारी तो घर वापसी होनी है, हम तो जाएंगे अब सीधा आई आई टीज़ में। हम तो बने ही थे आई आई टीज़ के लिए, तो गलती से स्कूल में फंस गए हैं। अब तो हम सीधा अब स्कूल से निकल के कहाँ जाएंगे? आई आई टीज़ में जाएंगे, एन आई टीज़ में जाएंगे, मेडिकल कॉलेजेस में जाएंगे, क्योंकि हम लोग तो वही हैं, हम लोग तो वहीं से बने हुए हैं, उसी के लिए बने हुए हैं, राइट। अब देखो एक बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है ना, एक बहुत पॉपुलर क्वेश्चन क्या, why electrons first filled, why electron first filled in four S then three D. बस इस क्वेश्चन की ना गांठ बांध लो, इस क्वेश्चन की गांठ बांध लो, ये क्वेश्चन तो आ ही रही है एग्जाम में, एकदम आ रही है। Why electron first filled in four S then three D. देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछने का रीजन आप देख लो, ये फर्स्ट ऑर्बिट, ये सेकंड ऑर्बिट, ये थर्ड ऑर्बिट, ये फोर्थ ऑर्बिट, राइट। तो ये न्यूक्लियस आपका, और यहाँ से ये देखो ये फर्स्ट ऑर्बिट, ये सेकंड ऑर्बिट, ये थर्ड ऑर्बिट और ये फोर्थ ऑर्बिट। अब फर्स्ट ऑर्बिट में क्या है तो वन एस है, सेकंड ऑर्बिट में क्या है तो टू एस और टू पी है, थर्ड ऑर्बिट में क्या है तो थ्री एस है, थ्री पी है और थ्री डी है, और फोर्थ ऑर्बिट में क्या है फोर एस है। तो देखो फोर्थ ऑर्बिट कहाँ का ऑर्बिट है, बाहर का ऑर्बिट है, और थर्ड थ्री का डी कहाँ है, अंदर का ऑर्बिट है। तो थ्री का डी जो है वो अंदर की तरफ में है और फोर का एस जो है वो बाहर की तरफ में है। और इलेक्ट्रॉन पहले कहाँ जा रहा है, फोर एस में जा रहा है। इलेक्ट्रॉन पहले देखो यहाँ पे फोर एस में जा रहा है, तब थ्री डी में जा रहा है। देखो ये एरो आया और थ्री पी के बाद ये सीधा फोर एस को टच किया है। तो ये थ्री पी के बाद इलेक्ट्रॉन थ्री डी में नहीं जा रहा है, थ्री पी के बाद इलेक्ट्रॉन फोर एस में जा रहा है और तब थ्री डी में जा रहा है। और इसीलिए क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि why electron first filled in four S then three D. तो क्या इसका आंसर होगा, खुद सोचो। According to Aufbau's principle, electrons first filled in that suborbit which having low energy level. और फोर एस की एनर्जी लेवल थ्री डी से कम है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन सबसे पहले कहां फील्ड होगी, फोर एस में, और उसके बाद इलेक्ट्रॉन कहां फील्ड होगी, थ्री डी में। ठीक है, ठीक है, मेरी बात क्लियर है, गुड।
तो अब अगर हम आपको यहाँ पे एक electronic configuration दे दें कि एक काम करो मुन्ना, आप पोटेशियम का electronic configuration मेरे को लिख के दिखा दो, पोटेशियम 19 electronic configuration लिखो, तो हम क्या लिखेंगे? इलेक्ट्रॉन सबसे पहले कहाँ गया? वन एस में गया, तो हम लिख देंगे वन एस। और यहाँ पे हमेशा याद रखना है, एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में छः इलेक्ट्रॉन, डी में दस इलेक्ट्रॉन और एफ में, एफ में फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। इसको तो एकदम अपने रिफ्लेक्स आर्क में बैठा लो, ठीक है ना, एकदम रिफ्लेक्स एक्शन में भी नहीं, रिफ्लेक्स आर्क में बैठा लो, रिस्पॉन्स टाइम लो ही मत। तो वन के एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू के एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू के पी में छः इलेक्ट्रॉन, थ्री के एस में दो इलेक्ट्रॉन, थ्री एस के बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है भाई? थ्री पी में जाता है, तो थ्री के पी में छः इलेक्ट्रॉन। और अब ध्यान देने की बात है, अब ध्यान देने की बात है कि मेरा अट्ठारह इलेक्ट्रॉन फील्ड हो गया है, मेरा अट्ठारह इलेक्ट्रॉन फील्ड हो गया है और मेरा उन्नीसवां इलेक्ट्रॉन फील्ड होने को आ रहा है और थ्री पी मेरा कंप्लीटली फील्ड हो गया है। अब इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? फोर एस में, तो क्या हो जाएगा? Four S one. अब बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती लिख देंगे, क्या लिख देंगे? Three P six three D one, नहीं थ्री डी वन नहीं, electron first filled in four S then three D, electron first filled in four S then three D. तो इलेक्ट्रॉन पहले कहाँ जाएगा? फोर एस में जाएगा, बिल्कुल फोर एस में जाएगा, फोर एस वन होगा। अगर हम आपको बोलते हैं कि कैल्शियम की electronic configuration, ट्वेंटी की electronic configuration हमको करके दिखा दो, तो ट्वेंटी की electronic configuration जब आप करोगे तो आप क्या कर दोगे, देखो यहाँ से ये तो पूरा कॉमन रहेगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और थ्री पी के बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है? फोर एस में जाता है, है ना, फोर एस में जाता है। तो क्या हो जाएगा? फोर एस, और फोर एस में कितना इलेक्ट्रॉन? तो दो इलेक्ट्रॉन। देखो दो, चार, आठ, दस, सोलह और ये, सॉरी अठारह और ये बीस, तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन और ये दस इलेक्ट्रॉन हो गया यहाँ पे टोटल। दस इलेक्ट्रॉन के बाद ये क्या हो गया? बारह इलेक्ट्रॉन, बारह इलेक्ट्रॉन के बाद ये क्या हो गया? बारह छः अठारह इलेक्ट्रॉन, और अठारह के बाद दो इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? फोर एस में जाएगा, और जो कि बीसवां इलेक्ट्रॉन, उन्नीसवां और बीसवां इलेक्ट्रॉन। तो उन्नीसवां और बीसवां इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहा है? फोर एस में, थ्री डी में नहीं। हमेशा इस बात को याद रखो, हमेशा इस बात को याद रखो, ये क्वेश्चन एकदम पूछा ही जाएगा और इसका आंसर एकदम तुम्हारे जवाब पे यूँ ही होना चाहिए, ठीक है। चलो नाउ अब तुम लोग के लिए एक छोटा सा होमवर्क है, क्योंकि पता है भाई होमवर्क तो देना मेरा आदत है, है ना। तो आपको क्या करना है, ट्वेंटी वन स्कैंडियम है ना, टाइटेनियम ट्वेंटी टू है ना, वेनेडियम ट्वेंटी थ्री का electronic configuration फटाफट लिखो कमेंट बॉक्स में, ठीक है, फटाफट लिखो कमेंट बॉक्स में। और अगर कमेंट बॉक्स में लिखने में दिक्कत हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, एक पेज पे लिखो, फोटो खींचो एंड व्हाट्सअप में। व्हाट्सअप कहाँ करोगे? व्हाट्सअप करोगे eight two four zero five double nine five four three, ठीक है, eight two four zero five double nine five four three, WhatsApp करो मेरे को और एकदम क्विक रिस्पॉन्स पाओ, ठीक है। चलो देन हम लोग बात कर दें कि ट्वेंटी फोर का electronic configuration, ट्वेंटी फोर का electronic configuration, क्रोमियम होता है ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर का electronic configuration आप, आपको लिखना है तो उसके पहले आपको एक चीज जानना है।
इंडियन क्रिकेट टीम में कौन बैट्समैन स्टेबल है? इंडियन क्रिकेट टीम में बस वही बैट्समैन स्टेबल है जो सेंचुरी मारे या हाफ सेंचुरी मारे, राइट। तो भैया स्टेबल जो होता है ना वो दो तरह का होता है। स्टेबल क्या होता है? दो तरह का होता है। कॉन्फ़िगरेशन में हम बात कर रहे हैं, हम क्रिकेट की बात नहीं कर रहे हैं। तो stable electronic configuration, stable electronic configuration जो होता है ये क्या होता है? दो तरह का होता है। एक होता है हाफ फील्ड electronic configuration और दूसरा होता है फुल फील्ड electronic configuration. एक होता है हाफ फील्ड और दूसरा क्या होता है? फुल फील्ड। ध्यान रखिएगा। अब हाफ फील्ड क्या होता है? तो देखो सपोज मेरे पास पी ऑर्बिटल है, है ना, पी ऑर्बिटल है, तो पी ऑर्बिटल में अगर तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन फील्ड है, तीनों में क्या है, एक एक इलेक्ट्रॉन फील्ड है, तो हम क्या बोल देंगे कि भाई ये हाफ फील्ड है। या तीनों में क्या है, तीनों में सब में दो दो इलेक्ट्रॉन ऐसे फील्ड है, तो हम लोग बोल देंगे इसको फुल फील्ड है। तो कभी भी अगर हाफ फील्ड स्ट्रक्चर आपको दिखे या कभी भी आपको फुल फील्ड स्ट्रक्चर दिखे तो हम हमेशा क्या बोलते हैं कि ये क्या शो कर रहा है, स्टेबल electronic Configuration को शो कर रहा है। अब हाफ फील्ड और फुल फील्ड में भी आपको पता है कौन ज़्यादा स्टेबल होगा। अब इतना तो आपके पास आईक्यू है ही, क्या होगा भाई, फुल फील्ड ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। तो हाफ फील्ड और फुल फील्ड दोनों ही क्या शो करते हैं, स्टेबल electronic Configuration को शो करते हैं। और उसमें ज़्यादा स्टेबल कौन होता है, उसमें फुल फील्ड ज़्यादा स्टेबल होता है, हाफ फील्ड थोड़ा कम स्टेबल होता है, ठीक है। तो अब भाई तुम एक बात मेरे को बताओ, अगर थोड़ा सा शिफ्टिंग करके तुमको स्टेबिलिटी मिल जाए, अगर अपने अंदर थोड़ा सा चेंज करो तुम अपने डेली हैबिट्स को, और डेली हैबिट्स में अगर तुम ऐसा डाल दो कि तुम चार पाँच घंटे, सात घंटे, आठ घंटे, दस घंटे रोज पढ़ने लगो, तो तुम स्टेबल हो जाओगे ना, लाइफ में स्टेबिलिटी मिल जाएगी ना। कहीं आई आई टीज़ में चले जाओगे, कुछ लोग अपना मेडिकल करने के लिए एम बी बी एस कॉलेज में चले जाओगे, तो लाइफ में स्टेबिलिटी मिल जाएगी ना। कैसे स्टेबिलिटी मिल गई? अपने अंदर कुछ चेंज किए हो, अपने अंदर कुछ शिफ्ट किए हो, अपने अंदर कुछ रीअरेंजमेंट किए हो। एटम्स भी ऐसे ही कुछ रीअरेंजमेंट करता है बॉस, वो भी तो स्टेबल होना चाहता है, तो वो कैसे स्टेबल होगा? तो चलो पहले क्रोमियम के कॉन्फ़िगरेशन से सीखते हैं इस बात को। क्रोमियम 24 है, 24 है तो क्या लिख देंगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three P के बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ गया भैया, फोर एस में कितना इलेक्ट्रॉन, दो, तो बीस हो गया। और चौबीस के लिए हम क्या लिख देंगे, थ्री डी फोर। अब यहाँ पे देखो सब कुछ यहीं से शुरू हो जाता है, फोर एस टू और three D four, four S two और थ्री डी फोर। अब आप मेरे फिर से इस डायग्राम पे ध्यान दो, ये न्यूक्लियस, ये पहला ऑर्बिट, ये दूसरा ऑर्बिट, ये तीसरा ऑर्बिट और ये चौथा ऑर्बिट। अब तीसरे ऑर्बिट में, तीसरे ऑर्बिट में मेरे पास क्या है, थ्री डी में फोर इलेक्ट्रॉन्स है। तीसरे ऑर्बिट में क्या है मेरे पास, थ्री डी में, थ्री डी में फोर इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अरे मस्ती है क्या, थ्री डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। और फोर एस में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? तो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। और फोर एस कहाँ का ऑर्बिट है? तो फोर एस थोड़ा बाहर का ऑर्बिट है। और थ्री डी कहाँ का ऑर्बिट है? तो अंदर का ऑर्बिट है। और स्टेबिलिटी कहाँ चाहिए, अंदर की बाहर? स्टेबिलिटी तुमको बॉर्डर पे चाहिए? नहीं भैया, बॉर्डर पे स्टेबिलिटी नहीं चाहिए। बॉर्डर कभी स्टेबल नहीं हो सकता, मतलब आउटसाइड कभी स्टेबल नहीं हो सकता। हमको तो अपने कंट्री के इनसाइड में स्टेबिलिटी चाहिए। अब तुम्हारे घर में वो क्या बोलते हैं, गृह युद्ध छिड़ जाए और तुम एकदम बाहर चाइना और पाकिस्तान के एकदम नाक में दम करके बैठे हो, तो उससे काम थोड़ी चलेगा। चाइना पाकिस्तान के साथ में लड़ाई हो, लेकिन घर के अंदर में स्टेबिलिटी चाहिए, क्योंकि अपने सिटीजन्स ज़्यादा सिक्योर्ड करना सबका जिम्मेदारी है। तो अंदर के तरफ में स्टेबिलिटी ज़्यादा होनी चाहिए, बाहर के तरफ में भले ही अनस्टेबिलिटी हो तो चलेगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स हमेशा लॉस या गेन कहाँ से होता है? आउटर मोस्ट ऑर्बिट से होता है। तो इलेक्ट्रॉन का लॉस या गेन जब आउटर मोस्ट ऑर्बिट से हो रहा है तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट हमेशा अनस्टेबल रहता है। तो हमको अंदर की तरफ में स्टेबिलिटी चाहिए। अब अंदर की तरफ में स्टेबिलिटी के लिए देखो तो यहाँ पे थ्री डी फोर है। अब थ्री डी फोर है तो हम क्या बोल सकते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन। अगर एक इलेक्ट्रॉन, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हो जाता, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हो जाता तो मेरा थ्री डी क्या हो जाता? थ्री डी फाइव हो जाता। और थ्री डी फाइव हो जाता तो हाफ फील्ड स्टेबल हो जाता ना, हाफ फील्ड स्टेबल हो जाता, आधा भर जाता तो हाफ फील्ड स्टेबल हो जाता। तो अब मेरे बात को अपने दिमाग को खोल के सुनो। कभी भी अगर एक इलेक्ट्रॉन से आपको स्टेबिलिटी मिलती है, कभी भी अगर एक इलेक्ट्रॉन से आपको स्टेबिलिटी मिलती है, चाहे वो हाफ फील्ड हो या फुल फील्ड हो, तो हमेशा आउटर ऑर्बिट से, आउटर मोस्ट ऑर्बिट से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाएगा कहां पे? अंदर के ऑर्बिट के तरफ में। हमेशा आउटर मोस्ट ऑर्बिट से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाएगा कहां के तरफ में? अंदर के तरफ में। तो एक इलेक्ट्रॉन फोर एस टू से जंप कर जाएगा थ्री डी फोर के तरफ में। तो अब एक इलेक्ट्रॉन फोर एस टू से जंप कर गया थ्री डी फोर के तरफ में, तो ये कैसा बन जाएगा? अब ये बन जाएगा फोर एस वन और three D five, four S one और थ्री डी फाइव। तो फोर एस वन मतलब ऐसा और थ्री डी फाइव मतलब उसमें क्या आ गया भाई? हाफ फील्ड स्टेबल हो गया। तो देखो ये हाफ फील्ड स्टेबल हो गया ना। ये, ये, ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है, इसको हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोल सकते हैं कि ये स्टेबल, ये क्या है? स्टेबल है। और ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये क्या है? ये भैया अनस्टेबल है। तो अनस्टेबल से स्टेबल की तरफ आ गया, अनस्टेबल से स्टेबल की तरफ आ गया, अनस्टेबल से स्टेबल की तरफ आ गया। क्या हो गया? क्या हो गया? क्या हो गया? एक इलेक्ट्रॉन जंप कर गया फोर एस से किसके तरफ? थ्री डी की तरफ। तो चलो इस स्टेटमेंट को लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं इस स्टेटमेंट में? लिख देते हैं कि to attain half filled stability, half filled stability, One electron jumps from four s two to three d four, ठीक है। फोर एस टू से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर गया किसके तरफ में, किसके तरफ में, फोर एस से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर गया किसके तरफ में, थ्री डी के तरफ में। उसको क्या करने के लिए, मोर स्टेबल बनाने के लिए। तो अब electronic configuration कैसा हो जाएगा, four s one three d five, और ये हाफ फील्ड स्टेबल हो गया, ठीक है। ऐसा ही देखो क्रोमियम के बाद हम लोग कॉपर के कॉन्फ़िगरेशन में इस चीज़ को देखते हैं। अगर आप यहाँ पे कॉपर के कॉन्फ़िगरेशन को देखने के लिए आओ, ठीक है, तो कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन आप देखो तो कॉपर क्या होता है, ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन की आप कॉन्फ़िगरेशन कर दो, क्या होता है, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two. आपको एक चलो एक बात याद दिलाते हैं, आप याद रखो बीस मतलब फोर एस टू, बीस मतलब जब भी आप फोर एस टू कॉन्फ़िगरेशन तक लिखते हो, till four s two configuration लिखते हो, बीस हो जाता है। आप काउंट करके देख लो तो बीस हो जाता है। तो बीस हो गया, और यहाँ पे कितना है भाई, उनतीस है, तो कितना इलेक्ट्रॉन, नौ इलेक्ट्रॉन। कहाँ पे, फोर एस के बाद थ्री डी में, थ्री डी में कितना इलेक्ट्रॉन, नौ इलेक्ट्रॉन। तो भाई थ्री डी में नौ इलेक्ट्रॉन। अब यहाँ पे आप डी फिर से ड्रॉ करो तो, डी ड्रॉ करो तो देखो तो दो, दो चार, दो छः, दो आठ और एक नौ इलेक्ट्रॉन। कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, नौ इलेक्ट्रॉन। और फोर एस क्या है, दो इलेक्ट्रॉन। अब देखो एक इलेक्ट्रॉन और अगर यहाँ पे होता थ्री डी में तो ये क्या हो जाता, फुल फील्ड स्टेबल हो जाता। अब फुल फील्ड स्टेबल हो जाता तो एटम खुद को ज़्यादा स्टेबल फील करता, तो फिर वही चीज़ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, electron jump from four s to three d to make it three d ten. Okay, तो क्या हो जाएगा, four s one and three d ten. तो फोर एस वन और थ्री डी क्या हो गया, थ्री डी क्या हो गया, टेन हो गया, है ना, तो थ्री डी टेन हो गया। तो भैया देखो ये आपका कॉन्फ़िगरेशन डन। ओके गुड, बहुत अच्छे। अब यहाँ पे आपको एक बात पे ध्यान देना है। चलो एक छोटा सा, हम्म, वही तुम नहीं पूछते हो हम नहीं बताते हैं वाली बात पे आ जाते हैं फिर से, है ना। फिर से ब्लू पेन की, ब्लू इंक की यूज करनी पड़ेगी मुझे, क्योंकि तुम तो पूछे नहीं, हम ही को बताना पड़ेगा। मान लो नाइट्रोजन की electronic configuration लिखनी है। नाइट्रोजन क्या होता है, सेवन, और सेवन की electronic configuration हम कैसे लिख सकते हैं, one s two, two s two और टू पी, टू पी कितना, थ्री, है ना। अब देखो हम यहाँ पे दो, एक गलती करते हैं और तुम मेरे गलती को पकड़ो, ठीक है। हम गलती करते हैं, वन एस में हम दो इलेक्ट्रॉन डाल दिए, टू एस में भी हम दो इलेक्ट्रॉन डाल दिए, और टू पी जो है यहाँ पे हम तीन इलेक्ट्रॉन मेरे को डालना है। क्या करना है, तीन इलेक्ट्रॉन मेरे को डालना है। तो हम ऐसा कर देते हैं, दो इलेक्ट्रॉन इसमें डाल करके एक इलेक्ट्रॉन इसमें डाल दिए, देखो तीन इलेक्ट्रॉन हम फिल्ड कर दिए। अगर हम ऐसा लिखते हैं तो ये सरासर गलत है, ये सरासर गलती है, ऐसा नहीं लिखा जा सकता है। ऐसा क्यों नहीं लिखा जा सकता है? क्योंकि हुंड्स रूल ऑफ मल्टीप्लिसिटी एक रूल होती है जिसमें हम लोगों को बताया जाता है कि कभी भी अगर पेयरिंग स्टार्ट होना है, जैसे कि यहाँ पे थ्री पी में अगर हम लोग बात कर दें तो कब हुंड्स रूल में क्या बोला जाता है कि हमेशा पहले सिंगल सिंगल करके हर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन फील्ड होगा और तब पेयरिंग शुरू होगा। अगर हम ऑक्सीजन एट के कॉन्फ़िगरेशन को यहाँ पे दिखाएं आपको तो आप ध्यान दो, one S two, two S two, two P four. अब देखो टू एस टू, ये one S two, two S two का स्ट्रक्चर तो दिख रहा है, टू पी फोर की तरफ आप आ जाओ तो टू पी फोर में क्या होगा, पहले एक एक इलेक्ट्रॉन करके सब में फील्ड होगा और तभी पेयरिंग शुरू होगा। जब तक एक एक इलेक्ट्रॉन करके हर ऑर्बिटल में फील्ड नहीं होता है तब तक पेयरिंग स्टार्ट नहीं करेंगे। This is Hund's rule of multiplicity. Okay okay okay, good, बहुत अच्छे। तो ये है आपका electronic configuration का एक पार्ट। जी हाँ, एक पार्ट। अब दूसरा पार्ट तो आपको आपके दिमाग में आया कि दूसरा पार्ट ये क्या, तो भाई वो तो ट्रिक है, वो तो हम क्लास में बताएंगे, वो तो हम खाली फोकट इधर पढ़ाने वाले हैं नहीं, है ना। तो चलो उसके लिए पहले क्या करो, पहले क्या करो, मेरे क्लास को ज्वाइन करो बिल्कुल। और ऐसे चीज़ों को सीखने के लिए आपको क्या करना है, सब्सक्राइब वाले बटन को दबा देना है। और सब्सक्राइब वाले बटन को दबाने से पता है क्या होगा, तुम्हारा दिमाग का बटन खुल जाएगा। और जब तुम्हारा दिमाग का बटन खुल जाएगा तो उसमें S.SINGH CHEMISTRY CLASSES के कॉन्सेप्ट भर जाएंगे, ठीक है। और तुम क्या हो जाओगे भाई, तुम तुरंत अपना रैंक करके आगे निकल जाओगे। तो ये तो एक टॉपिक हो गया। कौन सा टॉपिक हो गया? Electronic configuration का टॉपिक हो गया। एक फिर से होमवर्क, एक फिर से होमवर्क। तुमको पता है बिना होमवर्क के हम आगे नहीं बढ़ने वाले हैं, है ना। तो आपको 101 एटॉमिक नंबर 101 का electronic configuration हमको करके दिखाना है। अब तुम बोलोगे कि ये क्या 101, तो हाँ जी 101। क्यों 101, क्यों 101? शुभ नंबर होता है यार, समझा करो। 101 रुपये शगुन का होता है, ठीक है। तो 101 शगुन का, अभी नया नया कॉन्सेप्ट सीखे हो तो चलो 101 से शगुन करो। 101 का electronic configuration लिख के व्हाट्सअप करो या कमेंट बॉक्स में डालो, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं हम लोग किस टॉपिक पे, क्वांटम नंबर के टॉपिक पे। बिल्कुल हम लोगों ने बात किया, दो टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे, तो क्वांटम नंबर के टॉपिक पे। तो पहले इसको कंप्लीट देखो, कंप्लीट करो, क्योंकि जब तक electronic configuration नहीं आएगा क्वांटम नंबर घंटा समझ में नहीं आएगा भाई, ठीक है। ओके चलो।